अभी तक आपने astro tak को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। श्री कृष्ण जन्माष्टमी पूजन पर इस दुर्लभ योग में ऐसे करें पूजा, कान्हा आएंगे आपके घर। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। श्री कृष्ण जन्माष्टमी पूजन में इस दुर्लभ योग में किया जाए तो लाभ ही लाभ होगा। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन व्रती को भगवान के आगे संकल्प लेना चाहिए कि व्रतकर्ता श्री कृष्ण की कृपा प्राप्ति के लिए समस्त रोग शोक निवारण के लिए संतान आदि कोई भी कामना जो शेष हो उसकी पूर्ति के लिए विधि विधान से व्रत का पालन करेगा, ऐसा संकल्प लेना चाहिए। श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन प्रातःकालीन स्नान आदि से निवृत्त होकर मनोकामना पूर्ति एवं स्वास्थ्य सुख के लिए संकल्प लेकर व्रत धारण करना लाभदायक माना गया है। संध्या के समय भगवान के लिए झूला बनाकर बालकृष्ण को उसमें झुलाया जाता है। आरती के बाद दही, माखन, पंजीरी एवं उसमें मिले सूखे मेवे, पंचामृत का प्रसाद भोग लगाकर भक्तों में बांटा जाता है। पंचामृत द्वारा भगवान का स्नान एवं पंचामृत ग्रहण करने से प्रमुख पांच ग्रहों की पीड़ा से मुक्ति मिलती है। दूध, दही, घी, शहद, शक्कर द्वारा निर्मित पंचामृत पूजन पश्चात अमृत तुल्य हो जाता है, जिसके सेवन से शरीर के अंदर मौजूद हानिकारक विषाणुओं का नाश करता है। शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता का विकास होता है। अष्टमी की अर्धरात्रि में पंचामृत द्वारा भगवान की कृपा के लिए इनका स्नान लौकिक एवं परलौकिक प्रभाव में वृद्धि करता है। रात्रि में बारह बजे खाने में भगवान का जन्म कराकर जन्मोत्सव मनाना चाहिए। जहां तक संभव हो संयम पूर्वक, नियम पूर्वक से ही व्रत करना चाहिए। जो लोग अस्वस्थ हों उन्हें व्रत नहीं करना चाहिए। श्री कृष्ण जन्माष्टमी का व्रत करने से सात जन्मों के पापों का नाश होता है। भगवान कृष्ण की भक्ति एवं कृपा प्राप्त होती है। जन्माष्टमी के दिन व्रत धारण कर गोदान करने से करोड़ों एकादशियों के व्रत के समान पुण्य प्राप्त होता है। जन्माष्टमी पर करे बांसुरी का विशेष उपाय। योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण को मुरली वाला कहा जाता है। वास्तव में मुरली बांसुरी पूर्व काल में ब्रह्मा जी की मानस पुत्री सरस्वती जी थी। एक श्राप के कारण सरस्वती जी को बांस के रूप में जन्म मिला, लेकिन बांस बनने से पूर्व मां सरस्वती ने प्रभु प्राप्ति के लिए तप किया, जिसके फलस्वरूप कृष्ण अवतार में बांसुरी भगवान कृष्ण की सहचरी बनी। भगवान श्री कृष्ण की बांसुरी सभी जड़ और चेतन का मनमोह लेती है। मनोकामना पूर्ति एवं पूजन के लिए जन्माष्टमी के दिन श्री कृष्ण मंदिर में जाकर भगवान श्री कृष्ण को बांसुरी अवश्य चढ़ानी चाहिए। अगर ग्रह दशा से पीड़ित हो तो एक बांसुरी में चीनी भरकर पीपल के पेड़ के नीचे दबा दें, इससे शीघ्र ही मनोकामना पूर्ण होगी। इस बार श्री कृष्ण जन्माष्टमी के दिन आकाश में कई ग्रहों का शुभ संयोग एवं अर्धरात्रि व्यापनी अष्टमी तिथि सोमवार रोहिणी नक्षत्र एवं उच्च वृष राशि के चंद्रमा का दुर्लभ एवं पुण्यदायक योग बन रहा है। भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की अष्टमी कृष्ण भक्ति, मनोकामना पूर्ति एवं व्रत आदि के लिए विशेष शुभप्रद है। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।